तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, जैसे कि आप लोगों ने कल navodaya vidyalaya का परीक्षा दिया, तो उस परीक्षा में class 6 का इस बार का कट ऑफ, ठीक है, class 6 में 2024 का जो कट ऑफ है वो क्या रहने वाला है, तो इस वीडियो में हम लोग उसी के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा शुरू से अंत तक। ग्रामीण से कितना कट ऑफ जाने वाला है और अर्बन से मतलब शहरी से कितना कट ऑफ जाने वाला है, ठीक है। तो आइए हम लोग इस वीडियो में इसको जानते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो है ना, सबसे पहले यहाँ पर जान लेते हैं हम लोग कट ऑफ के बारे में ग्रामीण क्षेत्र का। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर डिवाइड किया है जनरल, ओबीसी, एससी और एसटी। ठीक, अब यहाँ पर मैंने एक तरफ लिखा है बॉयज़, एक तरफ गर्ल। तो ये रूरल के लिए मतलब जो गांव से हैं, ठीक है, ग्रामीण से जो हैं, उसके लिए क्या कट ऑफ होगा। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर बात कर लेते हैं जनरल के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर आप गांव से हैं, रूरल से हैं, ग्रामीण से हैं, सबसे पहले यहाँ पर हम लोग बात कर लेते हैं जनरल में। तो जनरल में बॉय के लिए 94 आपका अगर है, ठीक है, तो सिलेक्शन हो सकता है, ठीक है, ग्रामीण से 94 या फिर 94 प्लस, ठीक है, 94 प्लस अगर है तो बॉयज़ में आपका सिलेक्शन हो सकता है। और यहाँ पर गर्ल्स में देख सकते हैं, तो गर्ल्स में इसमें आपका 92 होना चाहिए, तब आपका सिलेक्शन होगा, 92 प्लस जाएगा इसमें, ठीक है, इस तरीके से कट ऑफ होगा। ओबीसी के लिए अगर बात किया जाए तो ओबीसी के लिए 93 बॉयज़ के लिए हो जाएगा, ठीक है, बॉयज़ के लिए 93 और 93 से प्लस होना चाहिए, तब आपका सिलेक्शन हो पाएगा, ठीक है। और गर्ल्स के लिए देखा जाए तो 91 होना चाहिए, ठीक है, तब आपका सिलेक्शन हो जाएगा ओबीसी में। ये सभी मैं ग्रामीण के लिए बता रहा हूँ, आगे हम लोग अर्बन के लिए मतलब शहरी के लिए भी देखेंगे। तो चलिए अब बात कर लेते हैं एससी के लिए। तो एससी का जो कट ऑफ है इस बार का 90 प्लस, ठीक है, बॉयज़ के लिए, और गर्ल्स के लिए 88, ठीक है, 88 प्लस अगर इतना आपका है तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। गर्ल्स में अगर आपका 88 है तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। कमेंट में बताइएगा कि आपने कितना मार्क्स लाया है, और अगर कम भी लाया है फिर भी बताइएगा कि आपने कितना लाया है, ठीक है ना। चलिए अब बात कर लेते हैं एसटी के लिए, ठीक है, जो ग्रामीण क्षेत्र से हैं उन बच्चों के लिए। तो एसटी में कम से कम आपका 87, 88 या फिर इससे प्लस होगा तभी आपका सिलेक्शन हो पाएगा। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं गर्ल्स के लिए, ये बॉयज़ के लिए था, ठीक है, गर्ल्स के लिए एसटी के लिए क्या होगा, है ना, ग्रामीण क्षेत्र के लिए, तो इसमें आपका 85 होना चाहिए या फिर इससे अधिक, 85 या इससे अधिक होगा, 85 से प्लस होगा तभी आपका सिलेक्शन हो पाएगा। अब चलिए बात कर लेते हैं शहरी क्षेत्र के लिए। जो बच्चे शहरी क्षेत्र से अप्लाई किए थे उन बच्चों के लिए देखा जाए तो जनरल के लिए यहाँ पर बात कर लेते हैं पहले लड़के के लिए, ठीक है, कि कितना आपका मार्क्स होगा तभी आपका सिलेक्शन हो पाएगा। तो बॉयज़ के लिए 95 प्लस होगा तभी आपका सिलेक्शन हो पाएगा, ठीक है, ये आपका अर्बन के लिए है, शहरी क्षेत्र के लिए है। और गर्ल्स के लिए 94, 94 प्लस होगा तो आपका सिलेक्शन हो पाएगा, ठीक है। अब चलिए बात कर लेते हैं ओबीसी के लिए जो अर्बन से अप्लाई किए थे। तो इसमें देखिए बॉयज़ के लिए 94 प्लस है तो आपका सिलेक्शन होगा, ठीक है, 94 या फिर इससे अधिक है तो सिलेक्शन होगा। गर्ल्स के लिए 93 प्लस, ठीक है, 93 से अधिक है तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। चलिए अब बात कर लेते हैं एससी के लिए। तो इसमें देखिए 92 अगर बॉयज़ के लिए है, 92 और 92 से प्लस भी हो सकता है, ठीक है, 92 प्लस अगर है, 92 है तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा एससी में। और यहाँ पर देख सकते हैं गर्ल्स के लिए, तो गर्ल्स में 90 प्लस होगा तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। नेक्स्ट बात कर लेते हैं एसटी के लिए, है ना, अर्बन के लिए। तो इसमें देख सकते हैं 90 है ना होगा तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा, या फिर 89 भी अगर होगा तो चलेगा, ठीक है, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। 88 अगर है तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा गर्ल्स में, ठीक है, 88 या 88 से प्लस, इस तरीके से। तो आप देख लीजिएगा इसको अच्छे से, ठीक है। अब देखिए बच्चों बात कर लेते हैं रिजल्ट के बारे में, ठीक है। तो रिजल्ट जो है ना आपका कब तक आने वाला है, तो देखिए रिजल्ट जो है ना आपका जनवरी में एग्जाम तो हुआ है तो जनवरी में तो आएगा नहीं, तो फरवरी में नहीं तो मार्च तक, ठीक है, मार्च तक आपका कंफर्म है आ जाएगा, ठीक है। फरवरी और मार्च के बीच में आपका रिजल्ट आ जाएगा। तो इस तरीके से आज आपको इस वीडियो के माध्यम से समझाने का कोशिश किए हैं, ठीक है, प्रयास किए हैं कि इस बार का जो कट ऑफ है 2024 का, 2024 का navodaya vidyalaya का जो कट ऑफ है वो कितना रहने वाला है, ठीक है, ग्रामीण क्षेत्र के लिए और शहरी क्षेत्र के लिए। जो भी कैंडिडेट जिसमें अप्लाई किए हैं तो अपना अपना इसमें देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा, ठीक है। और ऐसे जो भी मैंने बताया है तो ये मैंने सिर्फ अभी अनुमान लगा के ही बताया है, ठीक है, क्योंकि पिछले के कट ऑफ के अकॉर्डिंग मैंने देखा है 2023 के अकॉर्डिंग, ठीक है, 2023 के अनुसार मैंने कहा है, ठीक है। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हम जो बोल दिए वही होगा, इसमें कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है। तो अभी आपको टेंशन लेना नहीं है जब तक रिजल्ट आ नहीं जाता है, और इसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता है कि इतना ही कट ऑफ जाएगा जितना कि मैंने अभी आपको बताया, ठीक है। तो बच्चों उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद जरूर आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ साथ में बेल आइकन का नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाला वीडियो आपको समय पर मिल सके। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, thank you for watching this video.